Hello everyone and welcome to MENTOR PLUS। आज के इस वीडियो में बात करेंगे Top 25 MBBS Medical Colleges के बारे में, government plus deemed plus private colleges. अगर आप इस चैनल पे हैं तो ज़रूर से इसको सब्सक्राइब कर लें। बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी और ऑलरेडी अपलोडेड है। एनआईआरएफ की तरफ से एक रैंकिंग निकाली जाती है सारे यूनिवर्सिटीज़ की डिफरेंट कोर्सेज के लिए, उसमें मेडिकल का भी एक लिस्ट निकाला जाता है टॉप ट्वेंटी, टॉप 50 मेडिकल कॉलेजेस के लिए। तो उस रैंकिंग के अनुसार से यहाँ पे मैं बताऊँगा कौन-कौन से टॉप मेडिकल कॉलेजेज हैं इंडिया में। और अगर आप पैशनेटेड कैंडिडेट हैं, आपका स्कोर अच्छा आ रहा है, तो आप किन को टारगेट कर सकते हैं। स्कोर अगर नहीं भी सही है, मान लीजिए 200, 300, 400 के आसपास स्कोर है, तो भी टॉप कॉलेजेज आपको मिलेंगे, लेकिन उसके लिए आपको बजट अच्छा रखना होगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम और WhatsApp के ग्रुप लिंक्स मिलेंगे, जिसको आप ज़रूर ज्वाइन करके रख लें। पीडीएफ, नोटिफिकेशन सारे आपको WhatsApp के माध्यम से मिल जाएंगे। पेड काउंसलिंग गाइडेंस के लिए ये नंबर दिया गया है 9355388677। इस पर आप कॉल करके हमसे संपर्क कर सकते हैं, हमारी पेड काउंसलिंग गाइडेंस आप ले सकते हैं। सबसे पहले बात करें तो top most medical college in India for MBBS is AIIMS Delhi. It's a dream come true college for all the aspirants who are preparing for NEET 2024। और इसको सिक्योर करने के लिए अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो आपका रैंक टॉप 50 में होना चाहिए। टॉप 100 से भी काम नहीं चलेगा, टॉप 50 में। 710 marks was the cut off for last year. OBC का 700 था और ईडब्ल्यूएस का भी 700। फ़ी के नाम पे बस लगभग 6000 के आसपास फ़ी लगती है। इसमें एडमिशन की प्रक्रिया क्या है, कोई पहले से आपको रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है। ऑल इंडिया काउंसलिंग जो कि एमसीसी के प्लेटफॉर्म पे होती है, वहाँ पे रजिस्ट्रेशन करके उसकी काउंसलिंग के थ्रू इसमें सारी सीटें 100% seats in AIIMS Delhi are getting filled up through MCC counselling. State के थ्रू इसमें सीट नहीं होता है, क्योंकि ये एक तरह से ऑटोनोमस यूनिवर्सिटी है, प्राइवेट नहीं है, गवर्नमेंट है, और Deemed university भी बोल सकते हैं, deemed government university, top most medical college in India. उसके बाद आता है सीएमसी वेलोर। सीएमसी के दो ब्रांचेज हैं, वेलोर और लुधियाना में। इसके फॉर्म्स आ चुके हैं और भरे भी जा चुके हैं। ऑल इंडिया लेवल पर बात करूं तो इसमें मात्र 2 सीट होती है बाहर के कैंडिडेट्स के लिए, जो कि ओपन होती है, और उसी कारण से इसका Cut Off काफ़ी हाई जाता है, 681।
प्राइवेट होने के बाद भी six eighty one cut off जाता है और इसकी फ़ी भी गवर्नमेंट के इक्विवेलेंट होती है fifty two thousand eight thirty. Christian minority medical college है, क्रिश्चियन के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट यहाँ पे देखने को मिलता है। पहले से रजिस्ट्रेशन करना होगा और तमिलनाडु स्टेट काउंसलिंग के थ्रू यहाँ पे सीट मिलती है। तो रजिस्ट्रेशन करके काउंसलिंग तमिलनाडु स्टेट का करने से यहाँ पे सीट मिलेगा, लेकिन स्कोर आपका six eighty one last time गया था। थर्ड नंबर पे देखें जिपमर। जिपमर का दो ब्रांच है, पौंडीचेरी और कराईकल। तो पौंडीचेरी पुराना है जिप जिपमर का ब्रांच और कराईकल नया है। तो इसमें भी आपको काफ़ी ज़्यादा हाई स्कोर की ज़रूरत होती है सीट लेने के लिए। टॉप थर्ड नंबर पे रैंकिंग में दिया गया है और यहाँ के भी fee just six thousand seven hundred seventy होती है। लास्ट ईयर के जनरल कैटेगरी Cut Off की बात करें तो सिक्स नाइन्टी सेवन पे यहाँ पे सीट मिलना बंद हो गया था। O B C six ninety five पे क्लोज हुई थी, E W S six eighty पे, एस सी एस टी का आप देख सकते हैं। इसमें भी प्रोसेस है कि ऑल इंडिया काउंसलिंग के थ्रू ही हंड्रेड परसेंट सीट्स भरे जाते हैं। कोई भी प्री रजिस्ट्रेशन या कोई अलग एग्ज़ाम देने की ज़रूरत नहीं है, neet के एग्ज़ाम के थ्रू ही होता है। पहले इसका अलग एग्ज़ाम होता था, लेकिन अब ऐसा कुछ भी नहीं है। फोर्थ नंबर पे एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉलेज है। अगर आपका स्कोर कम है, अराउंड फोर फिफ्टी से भी कम है, तो भी आप टॉप कॉलेज में पढ़ने का सपना पूरा कर सकते हैं, टॉप फाइव मेडिकल कॉलेजेज में। अमृता कोची, जो कि केरला में सिचुएटेड है और एक Deemed university है, प्राइवेट Deemed university है, जिसमें ऑल इंडिया काउंसलिंग के थ्रू इसके हंड्रेड परसेंट सीट भरे जाते हैं। फोर हंड्रेड फोर्टीन मार्क्स इसका Cut Off इसलिए है क्योंकि इसका fee twenty five lakhs per year है। बहुत ही अच्छा कॉलेज होते हुए भी सभी कैंडिडेट्स के पॉकेट अलाउ नहीं करते कि इतना फ़ी पे कर सकें और इस कॉलेज में पढ़ सकें। तो अगर आपका स्कोर कम है, मीडियोकर लेवल का स्कोर है, बजट की कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो एक टॉप कॉलेज में पढ़ने का सपना पूरा कर सकते हैं अमृता कोची। फिफ्थ नंबर पे आता है B H U, B H U Varanasi, एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है जिसमें ऑल इंडिया काउंसलिंग के थ्रू ही इसमें सारे सीट्स भरे जाते हैं और ये उत्तर प्रदेश स्टेट में आता है। Thirteen thousand four hundred ten fee है। लास्ट ईयर की बात करें तो six eighty eight cut off गई थी जनरल की, ओबीसी की सिक्स सेवेंटी फाइव और एससी की five nine fifty nine. Six number पे एक बहुत ही पॉपुलर मेडिकल कॉलेज है कस्तूरबा मणिपाल। दो ब्रांचेज हैं, मणिपाल एंड मैंगलोर। मैंगलोर का भी ब्रांच काफ़ी अच्छा है, वो भी Top 25 में आपको दिखेगा।
वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपको सारे कॉलेजेस और उसके Admission Process, Cut Off के बारे में आपको आइडिया लग जाए। और Top 25 मेडिकल कॉलेज से पढ़ाई करना चाहते हैं, एमबीबीएस करना चाहते हैं, तो आपका सपना भी पूरा हो सके और कम स्कोर पे भी होगा अगर बजट है तो। ये भी एक Deemed university है कर्नाटका में, मणिपाल जगह में। 566 लास्ट ईयर का Cut Off गया था, तो Cut Off काफ़ी हाई है। अगर ट्यूशन फ़ी को देखें लगभग 19.57, 20 लैक्स पर ईयर का फ़ी जाता है, except hostel charge. Hostel charge additional pay करना होगा। ऑल इंडिया के थ्रू सारे सीट्स 100% सीट्स भरे जाएंगे, स्टेट कोटा के थ्रू कुछ भी यहाँ पे मिलता नहीं है इस कॉलेज में। मद्रास मेडिकल कॉलेज जो कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज चेन्नई में बहुत ही पुराना मेडिकल कॉलेज है। तमिलनाडु के स्टेट काउंसलिंग के थ्रू इसमें 85% सीट्स पे एडमिशन होती है, रिमेनिंग 15% सीट्स ऑल इंडिया कोटा के थ्रू। फ़ी की बात करें तो 13,610 है और लास्ट ईयर 680 स्कोर पे यहाँ पे जनरल कैटेगरी की सीट भरी थी। ओबीसी का Cut Off गया था 685, ईडब्ल्यूएस का 657, एससी का 641 एंड एसटी का 519। किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज, ये भी बहुत पुराना मेडिकल कॉलेज है लखनऊ में, और ये सब टॉप ब्रांच हैं जिससे आप करते हैं तो एक बहुत ही अच्छे रिनाउंड डॉक्टर्स डॉक्टर बनेंगे। इसके, इसमें भी सीट आपको स्टेट कोटा से 85%, रिमेनिंग 15% ऑल इंडिया कोटा से भरे जाते हैं। 674 Cut Off गई थी लास्ट ईयर की, और ओबीसी का सिक्स सिक्सटी एट, ईडब्ल्यूएस का 670 और एससी का 611। उसके बाद दिल्ली का कॉलेज आता है Vardhman Mahavir medical college and Safdarjung hospital, Delhi के टॉप कॉलेज में से है एम्स के बाद, और एक टेंथ नंबर पे है। इसमें आईपी कोटा, इंद्रप्रस्थ कोटा के बेसिस पे 85% सीट्स रहती है और remaining seats all India quota के थ्रू भरी जाती है। ट्यूशन फ़ी 59,000 मतलब 60,000 के आसपास है। जनरल कैटेगरी का Cut Off गया था 705, ओबीसी का 695, ईडब्ल्यूएस 700 पे क्लोज हुई थी। उसके बाद बात करते हैं डी वाई पाटिल विद्यापीठ पुणे, ये भी Deemed university है और टॉप Deemed university में आता है महाराष्ट्र में, पुणे में लोकेटेड है। Cut Off जाती है जस्ट 232, रीजन बीइंग ट्यूशन फ़ी ज़्यादा है 25 लैक्स। ऑल इंडिया कोटा से एमसीसी के वेबसाइट पे 100% सीट्स इसके भरे जाएंगे। उसके बाद एक शिक्षा अनुसंधान, इसका दूसरा नाम है institute of medical science and SUM hospital. ये कॉलेज जितना अच्छा है उतने अच्छे से लोग इसके बारे में जानते नहीं हैं, क्योंकि एक अंडररेटेड कॉलेज है उड़ीसा में। इससे ज़्यादा नाम कलिंगा का है, क्योंकि कलिंगा में देखिए जो कॉलेज का ब्रांडिंग ज़्यादा है इसका मतलब ये नहीं कि वो कॉलेज ज़्यादा अच्छा ही होगा। उससे अच्छे कॉलेज वो हो सकते हैं जिसका ब्रांडिंग उतना नहीं है, क्योंकि ब्रांडिंग डिपेंड करता है मल्टीपल कोर्सेज के ऊपर। अगर किसी कॉलेज में सिर्फ मेडिकल का कोर्स है और कलिंगा, कलिंगा में Medical engineering and other courses भी हैं, तो उसका ब्रांड वैल्यू ज़्यादा हो जाएगा। लेकिन मेडिकल की पढ़ाई की बात करें तो कलिंगा से बेहतर है शिक्षा अनुसंधान। और Deemed university है, hundred percent seats M C C के काउंसलिंग के थ्रू भरी जाएगी। थ्री फिफ्टी एट का Cut Off स्कोर था। फ़ी की बात करें तो nineteen point six lakhs per year. उसके बाद एम्स भुवनेश्वर, एम्स भुवनेश्वर नेक्स्ट है हमारे लिस्ट में, जो कि थर्टी नंबर पे है। और एम्स की बात करें तो दिल्ली के बाद भुवनेश्वर, उसके पहले जोधपुर का नंबर आया था। आप लिस्ट यहाँ से देख सकते हैं, टेंथ नंबर पे किंग जॉर्ज एम्स भुवनेश्वर। या तो इसकी Cut Off पिछले बार गई थी six eighty eight and six eighty five for O B C. All India quota के थ्रू हंड्रेड परसेंट सीट भरी जाती है। इसके बाद सविता मेडिकल कॉलेज जो कि चेन्नई में है। मैं बात करूंगा कि जो एन I R F ranking होती है उस पर हंड्रेड परसेंट नहीं जाइए, क्योंकि सविता से बेहतर कई कॉलेजेज हैं प्राइवेट में और गवर्नमेंट में भी। तो मैं इसे एग्री नहीं करता हूँ कि ये फोर्टीन नंबर पे रहेगा। Deemed university है तमिलनाडु की, अच्छी यूनिवर्सिटी है, लेकिन उतनी अच्छी नहीं है कि इसको फोर्टीन नंबर पर रखा जाए। फ़ी काफ़ी ज़्यादा है, twenty five point two five, इसलिए Cut Off two thirty one पे ही जाती है। ऑल इंडिया कोटा के थ्रू सारी सीट इसमें भरी जाएंगी। सेंट जॉन्स मेडिकल कॉलेज, जो मैं पर्सनली समझता हूँ कि सविता मेडिकल कॉलेज से बेहतर है, एक बेटर ब्रांड वैल्यू भी है और बेंगलोर जैसे सिटी में लोकेटेड है। सिक्स हंड्रेड नाइन का Cut Off किया था पिछले साल, और ये Cut Off हाई इसलिए रही थी क्योंकि इसका फ़ी काफ़ी कम है, सेवन पॉइंट सेवन लैक्स। कर्नाटका के स्टेट काउंसलिंग से यहाँ पे एडमिशन होगा। कर्नाटका इस बार अलग से फॉर्म भरवाई थी एग्जामिनेशन के पहले, होप आपने भर दिया हो। इसके बाद S R M Chennai, S R M Chennai भी एक Deemed university है, लेकिन फिर से मैं बोलता हूँ कई सारे फैक्टर्स रहते हैं, अगर आप देखें तो इससे कई अच्छे यूनिवर्सिटी भी आपको मिल जाएंगे, लेकिन एस आर एम चेन्नई भी एक टॉप लेवल का यूनिवर्सिटी है। Just one seventy six cut off गया था क्योंकि फ़ी यहाँ पे ट्वेंटी फाइव लैक्स है। ट्वेंटी फाइव लैक्स फ़ी तो अमृता की भी थी, ठीक है, लेकिन उसका Cut Off four hundred plus, फिर ट्वेंटी लैक्स प्लस फ़ी आपको इसमें भी देना पड़ता है कस्तूरबा में, लेकिन उसका Cut Off five hundred plus, लेकिन इसका Cut Off one six seventy six. तो ये मैटर करता है कि किसको कौन कैंडिडेट किस कॉलेज की तरफ मूवमेंट ज़्यादा है। सिर्फ रैंकिंग देखने से काम नहीं चलेगा, इसलिए चॉइस फिलिंग के लिए आपको एक्सपर्ट की सजेशन लेनी होगी कि कौन सा कॉलेज ज़्यादा फ्यूचर के लिए बेहतर रहेगा, स्टडी के लिए बेहतर रहेगा, एक्सपोजर के लिए बेहतर रहेगा। रामाचंद्रा चेन्नई बहुत अच्छा मेडिकल कॉलेज है, लेकिन एक महंगा ऑप्शन होता है, ट्वेंटी टू लैक्स का फ़ी है, थ्री सेवेंटी थ्री इसका Cut Off गया था। आप देख सकते हैं एस आर एम चेन्नई जो 176 तक मिली थी और रामाचंद्रा 373 तक मिली है, लेकिन फिर भी रामाचंद्रा को बाद में दिया गया है N I R F ranking में, इसलिए एन I R F ranking पे ब्लाइंडली नहीं जाना चाहिए। एम्स ऋषिकेश, उसके बाद नंबर आता है एम्स ऋषिकेश का, जिसमें पिछले बार कट ऑफ गए थे 687 और उत्तराखंड में लोकेटेड है। काउंसलिंग एमसीसी के थ्रू सारी सीट इसमें भरी जाएगी। दत्ता मेघे वर्धा, दत्ता मेघे वर्धा महाराष्ट्र में है और एक Deemed university, इसकी Fee 21.75 लाख से कट ऑफ गई थी 237। उसके बाद बात करते हैं कलिंगा भुवनेश्वर, जो 20 नंबर पे है रैंकिंग में, Deemed university है उड़ीसा में। लास्ट ईयर गई थी Cut Off इसका सेवन थ्री सेवेंटी थ्री और इसकी फ़ी है 18.5 लैक्स। कलिंगा बहुत ही पॉपुलर मेडिकल कॉलेज है, आप इसके लिए जा सकते हैं अगर उड़ीसा में पढ़ाई करना चाहते हैं तो। सारी सीट्स एमसीसी काउंसलिंग के थ्रू फिल होगी। इसके बाद एम्स पटना का नंबर आता है। एम्स पटना बिहार में है और इसकी Cut Off गई थी 676, ओबीसी का 673। उसके बाद बात करें तो एएमयू अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, जिसमें माइनॉरिटी मुस्लिम माइनॉरिटी कैंडिडेट्स का काफ़ी कोटा होता है और जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से पढ़ाई किए हैं ट्वेल्थ, तो उनका भी कोटा लगता है, लेकिन जनरल वाले का Cut Off गया था 661 और इसकी फ़ी होती है 42,000 और इसमें आप ऑल इंडिया काउंसलिंग के थ्रू सीट ले सकते हैं। जामिया हमदर्द दिल्ली का एक Deemed university और एकमात्र Deemed university, और यहाँ पे काफ़ी अच्छा आपको पेशेंट लोड देखने को मिलता है और बहुत ही रिनाउंड मेडिकल कॉलेज है। पिछले बार Cut Off गई थी 555। Cut Off आपको कॉलेज के लोकेशन पे भी डिपेंड करता है, जो कॉलेज उतना सही नहीं भी है फिर भी मेन लोकेशन प्रीमियम लोकेशन में है, कैपिटल सिटी में है लोकेटेड, और फी भी दूसरे Deemed university से कम है, जो कि इस रैंकिंग में अभी तक थे 16 लैक्स पर ईयर, तो इसका Cut Off हाई जाता है। ऑल इंडिया के थ्रू सीट मिलेगी इसमें। इसके बाद बात करें तो कस्तूरबा मैंगलोर, हमने कस्तूरबा मणिपाल का देखा था, कस्तूरबा मैंगलोर का Cut Off जाता है 540 और इसकी भी Fee अराउंड 20 लैक्स पर ईयर है। तो समझ सकते हैं कस्तूरबा कितना बड़ा ब्रांड है, लोग चूज करते हैं, कैंडिडेट्स इसके लिए ऑप्ट करते हैं। फ़ी ज़्यादा रहते हुए भी 500 से लेके 550 से लेके 600 तक में सारी सीटें भर जाती है। तो ये थी हमारी कंप्लीट लिस्ट। और अगर इसी तरह से आप देखना चाहते हैं अलग से कुछ वीडियो का सजेशन, आप कमेंट में देख सक-, देना, देना चाहते दे सकते हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। होप कि ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रही होगी। Cut Off बता दिया, फीस स्ट्रक्चर बता दिया, एडमिशन का प्रोसेस बता दिया और कॉलेज कैसे है ये बता दिया, लास्ट ईयर का Cut Off. तो मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching.